हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हंगेरी के Study Visa या स्टूडेंट वीज़ा या Residence Permit for the purpose of study के processing के बारे में। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि processing में आम तौर पे कितना टाइम लग सकता है, processing कैसे होती है, अगर आपकी processing में डिले हो तो आपको क्या करना चाहिए। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरा पर्पस है आपको 100% जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देना। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं हंगेरी के स्टूडेंट वीज़ा की processing के बारे में। अभी जो हंगेरी का स्टूडेंट वीज़ा है, इसको Residence Permit application for the purpose of study भी बोला जाता है। अब पहले हम बात कर लेते हैं processing की। देखिए, जो processing टाइम है, जब आप अपना एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो उसमें लिखा होता है मिनिमम 21 डेज़। अब जो हमने ऑब्ज़र्व किया है, क्योंकि आ, मेरी एक अपनी एजुकेशन कंसल्टेंसी कंपनी भी है और हमारा कॉन्ट्रैक्ट भी है कुछ हंगेरियन यूनिवर्सिटीज़ के साथ, तो हमने देखा है कई ऐसे केसेस जहाँ पे एक्चुअली स्टूडेंट वीज़ा 21 दिन से 20-21 दिन में अप्रूव हो गया। हमने ऐसा भी देखा है जहाँ पे स्टूडेंट वीज़ा अप्रूव होने में तकरीबन 90 दिन का समय लगा है। तो बेसिकली अगर आपका प्लान है इनफैक्ट फरवरी इनटेक में अप्लाई करने का, तो मैं कहूँगा कि आप अभी से अप्लाई कर दीजिए, अपना डॉक्यूमेंटेशन पूरा कर लीजिए, क्योंकि processing में कई बारी बहुत लंबा टाइम लग सकता है। और इसमें कई बारी क्या चीज़ होती है, सिर्फ आप फॉलो अप कर सकते हैं और आप कुछ नहीं कर सकते। दूसरा एक और सवाल आता है कि अगर आपका Visa Process डिले हो रहा है, स्टूडेंट वीज़ा, तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए, स्टूडेंट वीज़ा में क्या होता है, जनरली आप पहले वीएफएस में सबमिशन करते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स का, उसके बाद आपको एम्बेसी जाना पड़ता है जहाँ पे आपका इंटरव्यू होता है, और उसके बाद एम्बेसी क्या करती है, आपकी जो एप्लीकेशन है उसको हंगेरी में फॉरवर्ड कर देती है। सपोज़ करिए आप जिस भी यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, जिस शहर में वो यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे उस एरिया का जो इमिग्रेशन ऑफिस है उसके पास वो एप्लीकेशन चली जाती है, और वहाँ पे based on recommendation of I mean Hungarian embassy in your country, for example अगर आप इंडिया से हैं तो दिल्ली में आपका इंटरव्यू हुआ है या मुंबई में हुआ है, तो वहाँ पे रिकमेंडेशन जो वीज़ा ऑफिसर है उसके बेसिस पे एप्लीकेशन प्रोसेस होती है। तो अगर डिले हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? देखिए, एक आप जनरली हंगेरियन एम्बेसी को मेल भेजेंगे तो उनका एक स्टैंडर्ड रिप्लाई है कि वो processing के लिए भेज दिया गया है। तो सबसे अच्छा ये रहेगा कि आप अपनी यूनिवर्सिटी में बात करिए। जनरली क्या चीज़ होती है, यूनिवर्सिटी में जो इंटरनेशनल एडमिशन्स ऑफिस के लोग होते हैं वो इमिग्रेशन के टच में रहते हैं, क्योंकि बहुत सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हर साल हंगेरी आते हैं, तो वो उनसे पूछ सकते हैं कई बार इनफॉर्मल तरीके से भी कि ये एप्लीकेशंस है, आप इसका कुछ स्टेटस बताएंगे। बेसिकली देखिए, लॉज अलाउ नहीं करते हैं किसी और के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का, क्योंकि यूरोप में प्राइवेसी लॉज बहुत स्ट्रिक्ट है, लेकिन फिर भी आपकी यूनिवर्सिटी पता कर सकती है अगर आप वहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे अच्छा ये रहेगा कि आप अपनी यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट करिए कि वो बेसिकली जो लोकल इमिग्रेशन ऑफिस है उससे फॉलो अप करें आपकी वीज़ा processing के बारे में। दूसरा एक और चीज़ है, पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको बताया है कि मैंने केसेस देखे हैं जहाँ पे बीस इक्कीस दिन में भी वीज़ा मिला है और मैंने ऐसे भी केसेस देखे हैं जहाँ पे नब्बे दिन के बाद वीज़ा मिला है। तो अगर टाइम लग रहा है तो आप ये मत सोचिए कि आपका <laughs> वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाएगा। एक और यहाँ पे आपको चीज़ बताता हूँ, अगर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ होना होगा तो आपको थोड़ा सा महसूस हो जाएगा जब आप इंटरव्यू देने जाएंगे। जनरली वीज़ाज़ जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, मैंने देखा है तब होते हैं जब आपकी अंग्रेज़ी में प्रॉब्लम होती है या आप सही इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं इंटरव्यू के दौरान। कई बारी जो हंगेरी का स्टूडेंट वीज़ा है उसके लिए टेस्ट भी होता है या आप वो टेस्ट में क्वेश्चंस नहीं कर पाते हैं। अदरवाइज़ जो पूरा प्रोसेस होता है बड़ा स्मूथ रहता है। ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स एलिजिबल होते हैं, जिनकी अंग्रेज़ी ठीक होती है, उनको वीज़ा मिल जाता है। कि एक ही है, मैं फिर दोबारा से रिपीट करूँगा, आप प्रिपरेशन पहले करिए। आप सपोज़ करिए आपने फरवरी इंटेक में जाना है तो ये नहीं कि आप नवंबर में एप्लीकेशन शुरू करिए। मैं कहूँगा कि अभी से शुरू करिए, क्योंकि देखिए ऐसा है करीब पंद्रह दिन से महीना भर आपकी यूनिवर्सिटी लेगी, उसके बाद आप एक डेट रिक्वेस्ट करते हैं एम्बेसी से, उसके बाद फिर एम्बेसी और जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट है वो भी processing के लिए टाइम लेती है। तो आपको पहले से ही प्लान कर लेना है, उससे बेसिकली आप बचेंगे ये वेटिंग टाइम से और आप मैं कहूँगा एनजाइटी नहीं होगी आपको। तो अगर आपके कोई और भी सवाल हैं हंगेरी के स्टूडेंट वीज़ा के बारे में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इनफैक्ट हम कई हंगेरियन यूनिवर्सिटीज़ के लिए रिक्रूट भी करते हैं, तो आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप हंगेरी में पढ़ना चाहते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। मैं जाते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.